कि नमस्कार स्वागत आपका आप देख रहें इंडिया वोईस और मैं हूं आपके साथ योगिश पांडे जार्खंड में लगातार एडी की कारिवाई जारी है और इस बीच सियासी दलो का वार और प्रतिवार भी जारी है सतरा तारी को एडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बुलाया पोस्तास के लिए पोस्तास हुई और पोस्तास की बाद जो क्लू मिले एडी को अब उसके बाद ये अंदेशा लगाया जा रहा है कि दरसल एडी की जाच में कई आधिकारी भी आ सकते हैं अगली बारी अब कई के अधिकारियों के होगी एक रिपोर्ट देखिए कि जारकंड में अवयद कणर और मनी लॉंडरिंग के मामलों को लेकर एडी लगतार कर्रिवाई करती नजरा रही है तो दूसरी तरब सियासी वार्पलटवार का दौर भी जारी है लेकिन इन सब सियासी वार्पलटवार को नजर अंदाज कर एडी के टेम रुखने का नाम नहीं ले रही है अब तक कई लोगों की ग्रफतारी भी हो चुकी है तो वहीं सियम सोरेन तक को एडी के आधिकारियों के सामने पेश्चोना पड़ा अवयद खनन और मनी लॉंडरिंग के मामलों को लेकर एडी की नेजर ना केवल नेताओं पर बलकि एडी के रडार पर कई आधिकारी भी है धरसल अवयद माइनिंग को लेकर जारखन में एडी ने 17 नमंबर को मुख्यमत स्थारी हेमंत सोरें से पूस्टाज की है और इसके बाद अब जांच की आज किसकीश पर पड़ेगी इसकी चर्चा और भी तेज हो गई है सूत्रों के मुताबिक पोस्टाज में जिस तरह के संक्यत मिलें उसके बाद अबराज के कई ब्यूरोक्रेट्स पर भी जांच की आज पहुंच सकती है इसमें कई बड़े अधिकारी भी शामिल हो सकते हैं विबक्सी पार्टी बीजेपी ने तो पहले ही इस जांच का स्वागत किया था जांटकारी के मुताबिक एडी की रड़ाग पर कुस माइंस अधिकारी के साथ साथ डीजी और एस्पी भी आ सकते पहुति प्रक्रिया इस बात को लेकर बीजेपी के नेतास बार बार कह रहे हैं कि जांच में तेजी आनी चाहिए भी जगतार इस बात का जिक्र कर रही है कि राची में व्रुष्टाचार पर रोक लगनी ही जानकारी बिली है एक अब उसके आधार पर वावरिक तोर पर एडिजब तक कोई अंपिन निर्णे पर में परूशती है तब तक वो जांच करती रहें और उनको किस किस से जबरत पड़ती है तहां तहां उनको बात करने कि आउसकता मासुस होगी है यह तो एडी वाले ही जा कि अलावा कोई जाग नहीं सकता है लेकिन जैसा कि मीडिया में चल रहा है अपी लोग ने इखाया है लोग लिक रहे है कि जाज का दैरा बढ़ रहा है तो उसमें कौन-कौन लोग घेरे में आएंगे किसकी विशह में क्या-क्या तथ सामने आएंगे तो इडी वाले जाने कि अधर कॉंग्रेस की नेताओं ने भी अपनी सरकार का पचाओ किया पार्टी के प्रवक्तार राकेश सिनहा ने कहा है कि सरकार अपना काम बेतर ढंग से कर रही है इडी की जाज हो रही है जाज में कोई दिक्कत नहीं है कि हमें यह लगता है कि गेंद्र सरकार लाग प्रियास कर ले जारखन में विकासिल गटवंधन को औस्थिर करने का इडी के मारफ़त सीवी आई के मारफ़त लेकिन हम पूरी तरह जुठ है और सरकार अपना कार्चकाल पूरा करेगी भार्ची जंता पाठी का जो मनसा रहा है कि गैर भाजपाई सासित राज्यों में हम एडी और सीवी आई के द्वारा वहां के सरकार को अक्सिद करके गिराने का प्रियास करें तो जारखन में पूरी तरह कमल कुचला जाएगा खेर सियासी वार पलटवार तो अपनी जगा है लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि प्रिष्टाचार के खिलाप चल रही एडी की जाज की आज अब किस बार इंडिया वोईस के लिए राची से राकेश कुमार करिपोर तो ये डी ने मुक्यमंत्री हैमन्त सुरेन से पूष्टास की और उस पूष्टास के धौरान कईये से तथ्थीff मिले हैं बताया जा रहा है जो सुत्रों के हवाले सिखबस सामने आई है कि उन तत्यों के आधार पर अब एड़ी के अधिकारियों को उन अधिकारियों की तलाश है उन अधिकारियों को चिन्हित करने की बात की जा रही है और उनको समझ जारी करने की भी बात की जा रही है जिनकी मिली भगत से यह महा प्रुष्टा चार हुआ है और इसी मुद्दे पर आज चर्चा करेंगे हमारे साथ फिलाल उजल तिवारी जी जोड़ चुके हैं योथ कॉंग्रेस के महा सच्छी में जी आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं इंडिया वाइस पर जन्नवाद आपके सारे दिवारी जी यानि मुश्किले अभी खत्म हुई नहीं है खत्म क्या कहें कम भी नहीं हो रही है अभी तो केवल मुख्यमंत्री से पोश्टाज हुई कई लोगों गिरफ्तारी भी हो चुकी है लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है कई आधिकारियों को समझ जारी हो सकता है और उनसे पुश्टास हो सकती है इस जानकारी जानकारी जादा तर क्या गया है और देखते होंगे जैसे कि वह अपेले कहें और पूरा पुस्ताद जो चला वो उनसे बाद वो घर आए उसका अपने वरकर्ट को सब्दिख्या और बोला तब ज़र जाएए सबस्टी स्थिक है तिक है अगर आपके माध्याब से बच पुचिना प्यासा होंगे इडी करवाई तो कर रही है बहुत अच्छा एजेंसी है जिसको करवाई करने सब्सक्राइब में मंत्री सब्सक्राइब में मंत्री सब्सक्राइब में तो यह सब गोटाले में भी एडी को अपनी गरवाई की ओर पढ़ना चाहिए यह सब्सक्राइब में तो हम लोग शर्योग करेंगे अगर केवल राजनीती वज्जित निकारने के लिए अगर एडी सरकार को अस्थिर करने के लिए अगर हस्कंडे अपनाएगी तो यह सब्सक्राइब करेंगे अगर सही तरीके से जाच होगी तो कॉपरेट करेंगे अरना वर्नाव आप जो है सडकों पर उत्रेंगे इसका पैमाना क्या होगा क्या एडी की तरफ से जब ठोस कारेवाई करते हुए उसको अमली जामा कारेवाई को अमली जामा पहनाने का काम किया जाएगा किसी की गिरफतारी होने लगेगी तो क्या आप यह मानेगी कि जो कारेवाई हो रहे हो गलत हो रही है और अगर ऐसे ही पूश्ताज होकर के मामला सब ठीक ठाक हो गया तो कारेवाई से हुई पैमाना क्या होगा कि आप जो जाज करेंगे उसका डायरा क्या होगा क्या दो साल होगा कि बथग्स साल होगा कि बीश साल होगा अगर आप खनन की शारज़ती जाज कर रहा है तो खनन के बाग मारा घुलू-बटोजी का भी जाज कीजिए परोड़ेशों को थना जना सब थे आपको तब कर देगा जैसा साहल सौन तरोड़ी शोस और आपको गरेशिता है तो इडी को अपने बयानों में अपने सक्त्रों में जो भी बोलना है उसका गर्मा भी मेंटेन रखना पड़े है ठीक है प्रतुल जी आपने सुना दखिए अगर एडी की तरफ से गर्मा मेंटेन रही जाज सही तरीके से होती रही पूस्ताश होती रही तब तो ठीक है वरना जार्खंड की सरकार सड़कों पर उतर आएगी और ना तो भारती जनता पार्टी को घरने में कोई कोर कसर चोड़ेगी और ना ही एडी को है अब जी आप जिस्टा बारी होता उसको मौका दे मैं किसी को टोकता नहीं हाँ जी आप बोलिये देखे सबसे पहले मानिया मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा उन्होंने रोयल्टी के फिगर को दिखा कर या सिद्ध करने की कोशिश की कि इतनी सिर्फ रोयल्टी आती है यह साहिब गंच जिले से 50-70 करोड के असपास का कोई फिगर उन्होंने साइट किया पूरे राजी के परिपेश में और का की साहिब गंच से 1000 करोड का जो बोटाला है वो संभा है यह बोलते हैं मानिया मुख्यमंत्री जी भूल गए कि जो रोयल्टी आती है वो सिर्फ लीगल माल लीगल माइनिंग चाती है यानि वैद रूप से जो माइनिंग हो रही है जिसके लिए पर्मिशन होता है पॉलिशन कंट्रोल बोट पे जिसे राजी के माइनिंग बोट से राजी के माइनिंग डिपार्टमेंट से पर्मिशन मिलता है उसके वोयल्टी जो होती है अगर आपके पास कुल माल जब्त होता है अवैज खानन का तो उसकी दुखनी कीमत वसूली जाएगी जितनी उसकी कीमत है अब देखे रोयल्टी पे ये पूरे चीज को डिस्कोर्स को मोरना चाह रहे है तो रोयल्टी तो लीगल चीज़ों पर होती है कानूनी चीज़ों पर जा रहा था मानिय मुख्यमंतरी जी जो प्रेस रिलीज जारी किया उसमें उन्होंने बताया कि साइब गंज में 800 ट्रक्स रेजिस्टर्ड है कितने अन्डिस्टर्ड ट्रक्स चल रहा है बिना नंबर के इसका उन्होंने डेटा ने दिया देखे क्या बोला प्रशन है ना बाहर पॉब्लिक परसेप्शन मनाते दिखे देखे योगेज जी अब मैं कुछ आपको चीज़ें बता रहा हूं कि मानिय मुख्यमंतरी जी बड़े अच्छे से अब पूरे ब्यूर्यक्रिसी पे इस जाज को डाइवर्ड करने की कोशिश में लगे हैं उन जैसे मीडिया म बाहर रहना ही कबरों के निव along के मंतरी जी यिन ने कहा है इसका जवाब 19 time की नहीं होती तो एंपर सचो गया किसी जगाओ उसके बाद अगर आप किसी को an official भीज़ रहे हैं आपको दाएं पम हिम्मत होगी कि बिला सियम के आदेश के वो एक दलाल के घर जाकर यूपी कर रहा होगा दूसरी बात जो सबसे महतर पुन बात है मानिय मुक्र मंत्री जी ने का मैं फिर से मीडिया में रिपोर्टों के अधार पर कह रहा हूं कि जो भी पंकज मिश्रा है वो क्या कर रहे थे इसकी उनको जानकारी ने था यह तो जोक है हमारे जो विदायक दल के नेता है मानिय बाबुलाल मरांडी जी ने उन्होंने बारा बार पत्र लिखा बोलेंगे तो मैं तारीक ही बता जूँगा कि पंकज मिश्रा के नेत्रूइत में अब सरों का एक कौकस जो है वो लगतार इर लीगल माइनिंग कर रहा है और मुख्यमंटरी जी कहते हैं हमें पता ही नहीं और जिस तरीके से किसी का विधायक प्रतिनीदी ये सारा कुछ कर रहा हो और उसके बाद मानिये मुख्यमंटरी ने छार स्चीटेड वेक्ती को अपने पत से नहीं अटाया ताफ समझ सकते कि इतना गेरा निक्ता से मुख्यमंत्री जी ने चीज़ों को डाइवार्ट करके काज कि वा के डीटी और एस्वी को हमने कभी मना नहीं किया यानि वह जाज को ब्यूरोक्रिसी की तरफ मोड़ रहा है और आप सोचे मैं पहले भी कहता रहा हूं यह ठाना चेतर में क्या होता और स्थानेदार को अच्छे से पता होता है और एक मुख्यमंत्री को नहीं पता कि इतना बड़ा इलीगल माइनिंग का रहे थे जिनके घर में उनके साइन के वे ब्लैंक्ट चेक्स मिलते हैं तो यह जो ब्यूरोक्रिसी के तरफ यह जाच मोड़ने की कोशिश की जा रही ह हमारे साथ सुच्छान तो मुखर जी जूड़ चुके हैं मासस के नेता है आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं मुखर जी इंडवाइस पर एक सवाल और प्रतुल जी आपसी यह है बड़ा क्योंकि आप पहली चर्चाओं में भी इसके पहले भी जब बैठे हमारे साथ तो जारी होने जा रहा है यह आरोप कॉंग्रेस की तरफ से अक्सर आपके आप जब चर्चा में बैठे तब भी लगाए गाए तो मैंने यह पूछा मैं आपको दिखा रहा हूं इन्हों ने कहा कि निशिकान जुबे जी ने कहा था कि मुख्यमंत्री जी वाप प्रश्णों से घबडा गया है उनका चार बच कर कुछ मिनट में किया गया ट्वीट था यह एक नाशनल अख़बार में चला तीन बच कर 26 मिनट में न्यूज है मुख्यमंत्री एडी कालेले से 6 घंटे सुन से पूछता हो रही है एडी के सवालों से घबडा कर बार बार पानी मांग रहे हैं थी हम अब निशिकान दुबे जी ने क्या ट्वीट किया उन्होंने का खबर है यह इसी तरह की खबरे चल रही थी सोशल मीडिया पर अगर इ मुख्यमंत्री जी की भूमी का तय नहीं की गये थी कि उनको जाच में सायोग के लिए बुलाए जा रहा है जा यह आरुकी बुलाए जा रहा है लेकिन मुख्यमंत्री जी ने खुद को पहले से आरुकी मान लिया और तो तीन उनके लोग से प्रेम प्रताष, अमित तो आपको कितने बार वो लिस्ट को बता है जब हमारे प्रधान मंत्री एसाइटी जांच को फेज कर सकते हैं तो किसी को किसी को बताया ठीक है आते हैं आपके पास आते हैं प्रतुल जी मुखर जी आप बड़ा कुछ नजर आ रहे हैं देखिए यह जिम्मिदारी तो यह ज़ी सी और एसपी डेफोल डेमों इनकी होती है आप अगर अवयद्खननाश हो रहा है तो इस पर रोख लगनी चाहिए तेकात होनी चाहिए क्या कहा पर रहा उनको जानकारी होनी चाहिए और अगर ऐसी चीज़ें नहीं थी अवैद्खनन हो रहा था तो आब इनकी भी बचनी नहीं चाहिए मुझे लगता है और अब जो खबरे आ रही है कि अधिकारियों पर गाज गर नीता है तो बिलकुल ठीक बात है अब बता दे कि बार पर करने पतुल जी जे की बार बार स्थी लिख से यह पता हो जोड़य के बार बार स्थीग तब आपहुती मिदे के जोड़ने के बार स्थी लें ने कर दो कुछ हुआ है और यह लोग जजमेंट पहलो देदेते हैं जाट हो रही है जाट होने दीजिए कोई बोलते क्रिमिनल केस में है कोई बोलते हजार करोर है जाट करेंगे ना जाट अरो मुखपंतरी जाट में वह आ गये है आप रुकिया वी अमुली विच्टे किजिए प्रतुल जी ने इस सारा किया कि वह कुछ बोलना चाहा रहे हमने उनको उनको समय दिया कि आते हैं आपके पास इस पर टीकेट पुड़ी परसनल नहीं हो रहा चाहिए गुचात्वे सांट करें जाओ अश्ताय तो घॉप टै di ai को सबूपतर गयाज़ शाति है जाओ कर्वाध ईज़िए जिलनत員 चुहरे करेंगे आपके तास साथ कि शिर्यायजizada है आपके दॉसाओं के विख्पंतरी शिर्याजाक में है फीजी में है हुुपंतरी है आपके वीज़ भी दिद्धिना हुआ है पश्चिम बर्वार के ने किसालों पर पोली चलाने वाले लोकों को ऐसी भाटा पोलना से खोबा नहीं देता। चेलों किसे पुली चलाै था, वाले किसालों की हच्चित पुली है। उसी सरकार यहां किसे आपके समय सब्दार की आपके की अपार के तुमuéरी चाहत है। इसने करश में हमारे धाल के लोकson की ऐ नोना लाएं। करेंगे आते हैं मुखर्जी आते हैं एक मिटा आप भी रुख जाएंगे आपने तो बाहर से शुरुवाती कि आप तो रखिया चाहेंगी चाहेंगी चाहिना से आए सबस्क्राइब मुखर्जी आप बाते हैं पर से जाएंगे तरह जाते हैं भी तेगती तेगे निकल जाएगा प्रतुल जी यह बताइए लगातार मुख्यमंतरी से पूश्टाच हुई ठीक अच्छी बात है लेकिन उनको उनकी आध्दास्त बताया जाराज सब चली गई वह इस तरीकी की काम हो रहे थे उनको जानकारी ही नहीं थी उनके जो विदाग प्रतनिधी हैं पंकाज मिस्तरा क्या कर रहे हैं इस बात की जानकारी यह तो हैरान कर देने वाली बात है यह प्रतुल जी की बात में इस बात में दम है इस बात कर मैं भी समर्थन करता हूं देखिए कि भाई हमारा कोई प्रतनिधी हो क्या काम कर रहा है मेरे बि कि अग्सकत कर गया तो कि अइस कर्थ यजर है यॉजक देखे थया दोच की लिगा है । कि अपर फीर साली तब बोलेंगे उसमें यह पाई गे ना जो सवाल का जोब दीजाआ करो लो लुग defy कमें आपके चैनल में बैठता हुं विश्थिक टिपड़ी मैं कभी लिए करों क्या है कि कोई भी किसी पर विश्थिकाट इसाइब करें जो सवाल है उन सवालों के जवाब चाहिए और उन सवालों के जवाब दीजिए आप प्रतुल जी आपके आपके प्रतुल जी सीधा से सवाल का जवाब दीजिए यह बताइए क्या इसा हो सकता है वास्तों में यादी आपका कोई प्रत्निधी हो अनुट्र वारे वारे जिकर किया ने खिस तरीके से उन्होंने मिड्डे में किस तरीके से अपना कारोबार शुरॉआ के अंडे की सप्छाइए को लेकर किया वह मुझे शारी जानकारी मालूम है वह आप मताईए वह मैंने सवाल पूच चुके हैं पहले इंपर चर्चा हो च कि क्या ये संभव है कि हमारा कोई प्रक्निधी हो और वो कोई काम कर रहा हो और मुझे जानकारी नहीं के वाल इतना से जानना चाह रहे हैं आप नहीं देंगे स्वाब आप नहीं देंगे आप जो मैंने सवाल पूछा उसका आप आपने जिया नहीं ठीक है कि अगर आपके डिवेट में एक मर्यादा होती है आपके डिवेट में अगर ये मर्यादा कूटे तो ये उचित नहीं लगता आप पूछेंगे आम और कोई जवाब देगा इमली और जब मेरा समय होगा तो कोई बोलने लगेगा और लगतार इस तरह का चिलाने वाला डिवेट नहीं रखिए आप अपनी बात रखिए अपने बात रखिए हम नहीं चाहिते हैं देश की जनता चाहती है देखिए हम और सुषान तो किसी भी कारण पर आपती थी तो तीन वर्शों तक ये सरकार में थे इनों तो सारे मंत्रियों उसके बारे में मुक्य मंत्री ची को जानकारी नहीं थी कि बाबू लाजी की बाएं बात कर रहा था कि 12 चिख्षियां उन्होंने लिखी थी और कि स्पेशल टार्स पोस एक बना हुआ है इलीगल माइनिंग के किलाब पुरे प्रदेश का क्या उसे भी जानकारी नहीं थी इलीगल माइनिंग हो रही है अकबारों में खबरे छप्की थी कि साहिद बंजी लाके का पहार गाइब हो गया अब नहीं हो गई ठीक है अब नहीं हो गई इसके पहले से थी जब खबरे सामने आने लगी तबसे उनको थी अगर थी सीव कोई बात थी हो कही रहें आप उनको जानकारी करने की कोशिष करनी चाहिए थी मुखर्जी जी क्या हम गलत कह रहें अगर मुख्यमंत्री सहाब को इस बात की जानकारी नहीं थी कि उनके प्रत्निधी ब्रश्टाचार में सनलिप्त हैं ये खबर जब आ गई सुर्खियों में तो उनको इस पर अमनी जामा पहनाने का काम करना चाहिए था पूस्ताच कर करनी चाहिए थी जानकारी हाँसिल करवानी चाहिए थी क्या कि उन्होंने तो इस तो इस तो तुट हो चुका है जी आगर यह बता दे यह चीज बता दे कि जिदायक पति निदी के पास अगर शिदायक का ब्राइंग चेक रहें यह कोई आरूपी नहीं अब लोग की घर में विधायत हैं हम लोग देखें हैं हम लोगा 50 पार 50 अब लेकर शाइन किये चक नहीं देते मुखर जी समझे अगर इतना विश्वास आप कर रहे हैं तो यदि आपका प्रतनीदी कोई गलती कर रहा तो उसके पूरे भागीदार आप होंगे यदि पंकज मिस्रा ने ब्रश्टाचार किया है तो उसमें सनलिप्तता मुख्यमंत्री की मानी जाएगी क्योंकि अगर उन्ह जोड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो लगातार जिस तरीके से एडी की कारेवाई जारी है आपने देखा कि किस तरीके से लगातार सियासी हलचल बढ़ी हुई है लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री से जो पोस्ताच हुई है उसमें जो क्लू मिले अब आधिकारियों की गले के फांस बनने वाली है एडी अधिकारों पर भी शिकंजा कसने वाला है लेकिन कौन अधिकारी होंगी वो देखने वाली बात होगी इस चर्चा में फिलाल इतना ही देर्श और दुनिया की तमाम खबरों लिए आप देखते रहे हैं इंडिया व